Hello friends, welcome to my channel. और आज के वीडियो की शुरुआत इन सुंदर सुंदर क्राइसेंथेमम के फ्लावर्स के साथ। तो आज का जो टॉपिक है वो Adenium plant की केयर के ऊपर है। तो विंटर सीज़न में हम कैसे अपने एडेनियम की केयर करें। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले uh, जो है मैं आपको आज कुछ बातें बताना चाहती हूँ कि मेरे एक फ्रेंड हैं जिनका चैनल भी है राज जी, उन्होंने बोला था कि मैं बहुत जल्दी जल्दी बोलती हूँ, तो इसलिए आज मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं आराम से बोलूँ। तो उन्होंने ये भी बोला था कि मैं <laughs> हमेशा सब्सक्राइब लाइक की बातें वो लास्ट में करती हूँ, तो आज मैं पहले बोल रही हूँ। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, जैसे कि आप देख सकते हो ये मेरा एडेनियम का प्लांट है और इसमें काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग अभी भी चल रही है, जबकि इसका डोरमेंसी का पीरियड आ चुका है। तो फ्रेंड्स सबसे इम्पोर्टेंट बात एडेनियम की ये होती है कि आपको पानी का खास ध्यान रखना है। ज़्यादा वाटरिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये डोरमेंसी का पीरियड चल रहा है। तो आप चार से पाँच दिन के गैप पे कम से कम, डिपेंड करता है अगर आपके यहाँ जो क्लाइमेटिक कंडीशंस कैसी हैं, अगर फ्रॉस्ट होने लगी है तो और जो है आपका जो प्लांट का जो सॉइल है वो अगर ड्राई साइड पर है तभी आप वाटरिंग करें। अगर आपको लगता है किसी भी रीज़न से कहीं-कहीं बहुत ज़्यादा ओस पड़ रही है तो वहाँ पे जो सॉइल है वो कई हफ्तों में ड्राई के ड्राई होती है, तो आप बिल्कुल भी उस टाइम में वाटरिंग ना करें। अगर आपको लगता है कि अपर सरफेस एकदम ड्राई सा लग रहा है तभी आप इसमें वाटरिंग करें, और वो भी बहुत आराम से आपको वाटरिंग करनी है, हल्का हल्का सा स्प्रिंकल करना है। पूरे तरीके से पॉट को एकदम जैसे हम लोग गर्मियों में भर देते हैं पानी से, वैसे आपको भरने की ज़रूरत नहीं है इस टाइम में, आ, क्योंकि आ, अगर हम ज़्यादा वाटरिंग करेंगे तो रूट रॉट की प्रॉब्लम हो सकती है, कॉडेक्स गल सकता है आपके प्लांट का, तो आपको वाटरिंग का खास ध्यान रखना है। दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात फ्रेंड ये है कि आपको सनलाइट, इसको जितनी अच्छी सनलाइट दे सकते हो उतनी आप दो, तो आपका प्लांट काफ़ी लेट जो है विंटर तक आपको फ्लावरिंग करके देता रहेगा। और हो सकता है कि फ्लावरिंग आपकी कम हो जाए या फ्लावर का साइज़ कम हो जाए, बट कुछ कुछ फ्लावर्स आपके प्लांट में आते रहेंगे। और अगर आपके प्लांट में येलो के लीव्स गिर रहे हैं तो इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं होती है, क्योंकि इस टाइम में जो है क्योंकि डोरमेंसी का पीरियड चल रहा है तो पत्ते जो हैं पीले होके झड़ते हैं और आपको इस टाइम में प्लांट को फर्टिलाइज़ करना नहीं है, बिल्कुल भी आपको फर्टिलाइज़ करने की ज़रूरत नहीं होती है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि आपको किसी भी तरीके का ऑर्गेनिक या फिर केमिकल फर्टिलाइज़र इस टाइम में बिल्कुल नहीं देना है, क्योंकि ये डोरमेंसी का पीरियड है और इस टाइम में प्लांट आपका बिल्कुल भी किसी तरीके की नई ग्रोथ नहीं दिखाएगा। आप उसमें कोई भी फर्टिलाइज़र क्यों ना डाल लो, बट फिर भी अगर आपको लगता है कि जो है आपका प्लांट वीक लग रहा है तो आप डालना ही अगर चाहो तो आप बोन मील इस टाइम डाल सकते हो।
वो भी बिल्कुल प्योर वाली बोन मील जो होती है, क्योंकि वो टोटली ऑर्गेनिक होती है और बहुत ही स्लो रिलीज़ होती है। तो धीरे धीरे वो आपके प्लांट की सॉइल में ऐड होती जाएगी, सॉरी जो है न्यूट्रिशन रिलीज़ करती रहेगी और धीरे धीरे से प्लांट जो है न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करेगा। तो आ, ये आप कर सकते हो। और फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट ये होता है कि फ्रेंड आपको इस टाइम में रिपोर्टिंग प्रूनिंग बिल्कुल नहीं करनी है। आपको बिल्कुल भी किसी तरीके से प्लांट को छेड़ना नहीं है, कोई भी कटिंग वटिंग नहीं करनी है प्लांट की। ये सारे काम आप मार्च में करें और मार्च का सीज़न बेस्ट होता है। अडेनियम्स में नई ग्रोथ आनी स्टार्ट होती है, तो जो भी आपको कटिंग का काम करना है, प्रूनिंग है, ग्राफ्टिंग है, रिपोर्टिंग है, ये सारे काम आप मार्च में करें। कहीं कहीं फ्रेंड्स फेब एंड में भी मौसम अच्छा होने लग जाता है, बट आप प्रेफर करो कि मार्च में ये काम करें तो आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने मिलेंगे प्लांट में। और फिफ्थ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको प्लांट को इस टाइम में फंजीसाइड ज़रूर देना है, क्योंकि किसी भी रीज़न से अगर आपके प्लांट में कोई भी फंगल अटैक होता है, जो उसी से सबसे ज़्यादा अडेनियम को प्रॉब्लम होती है, तो कोई भी अच्छे क्वालिटी का आप जो है साफ बेविस्टीन, ट्राइकोडर्मा, कोई भी आप अच्छा फंजीसाइड ले सकते हो और आप हल्की हल्की सी प्लांट में गुड़ाई कर दें, जिससे आपके प्लांट में ऑक्सीजन का सप्लाई भी अच्छा रहेगा और उसी टाइम में आप जो है फंजीसाइड भी ऐड कर दें। तो उससे क्या होता है कि रूट्स जो है वो फंजीसाइड रूट रॉट की प्रॉब्लम से प्लांट को प्रोटेक्ट करता है और आपका प्लांट जो है किसी भी तरीके से ख़राब नहीं होगा। तो यही सारी चीज़ें हैं जिनका आप ध्यान अगर रखते हैं तो आपका प्लांट जो है विंटर सीज़न में भी अच्छे से ग्रो करेगा। और इसमें क्या होता है कि रूट्स जो होती है डॉर्मेंसी में जो है कोई नई ग्रोथ नहीं दिखाते हैं, बट उनको प्रोटेक्ट करना ताकि वो हमें गर्मियों में अच्छे से फ्लावरिंग करके दें बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड। तो आई होप ये छोटा सा वीडियो Adenium Care के ऊपर आपको अच्छा लगा होगा।
अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, take care of you and your plants, happy gardening.